Hello investor, welcome back to my YouTube channel digital service. दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं एक केमिकल कंपनी के बारे में, जिसके ऊपर ऑलरेडी हमने डिटेल्ड वीडियो बना रखे हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी, जाकर ज्वाइन कर लें। आज हम इस वीडियो पे शॉर्ट में डिस्कशन करेंगे कि क्या टारगेट हैं, क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं और आपको अभी एंट्री लेनी है या एग्जिट करना है, इन सभी बातों की चर्चा करने वाले हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ आज के दिन एक और वीडियो डाल रखा है हमने पीसीबीएल लिमिटेड के ऊपर, जिसमें टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर तेज़ी के संकेत मिल रहे हैं। नहीं देखा है जाकर देख लीजिए। इसके अलावा एक वीडियो डाला था हमने अनंतराज और एक पारादीप फॉस्फेट्स, तो तीन दिन पहले डाला था, नहीं देखा है जाकर देख लीजिए। ऑलरेडी दो से तीन वीडियो इस चैनल के ऊपर डाल रखे हैं डिटेल्ड पूरा, जिसमें आपको कंपनी के फंडामेंटल, कंपनी के टेक्निकल और कंपनी के बिजनेस मॉडल के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। एक बार इस वीडियो को देख लेंगे तो किसी और यूट्यूब चैनल पर आपको देखने की, किसी और यूट्यूब चैनल पर आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने तीन वीक पहले एक वीडियो बनाया था। उसके बाद आफ्टर टू वीक कम कई सारे हमारे व्यूअर्स हैं, उनकी क्वेरी लगातार आती रहती है कि सर एक फ्रेश वीडियो बनाइए। नहीं देखा है ये भी जाकर देख लीजिएगा, जिससे आप इस कंपनी को अगर पहली बार सुन रहे हैं तो आप इस कंपनी के बिजनेस मॉडल और कंपनी के फंडामेंटल को गहराइयों से समझ पाएंगे। अब हम बात करते हैं आप Fineotex Chemical Limited के ऊपर। देखिए, आज का करंट प्राइस अगर हम देखें तो तीन सौ ग्यारह रुपये साठ पैसे पे क्लोजिंग दी है। हाई लगता है थ्री हंड्रेड सेवनटीन से भी ऊपर का। यहाँ पर अगर बात करें तो तेरह परसेंट के आसपास आज इंटरडे के अंदर स्टॉक में तेज़ी देखने को मिल रही है। वहीं पर अगर हम बात करें इस कंपनी के तो आज इसने एक 52 वीक नया हाई बनाया है, जो कि कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। और ऐसा तभी पॉसिबल हो पाता है जब कंपनी के बिजनेस मॉडल स्ट्रांग होते हैं, कंपनी के फंडामेंटल स्ट्रांग होते हैं, कंपनी क्वार्टर ऑन क्वार्टर अच्छा परफॉर्म कर पाती है, तभी स्टॉक में लगातार तेज़ी के जो चांसेस हैं हमको देखने को मिलते हैं। यहाँ पर अगर आप बात करें तो कंपनी के तो कंटिजेंट लाइबिलिटीज़ कवरेज इनका काफ़ी स्ट्रांग है, क्योंकि कंपनी के पास सफिशिएंट रिजर्व है। दूसरी बात, कंपनी के पास कोई भी डेप्ट नहीं है। और कंपनी का जो आप यहाँ पर थ्री पॉइंट देखते हैं तो beating three year revenue C A G R, इनका जो ये बहुत ज़्यादा अहम पॉइंट है किसी भी कंपनी के लिए। अगर उनके रेवेन्यू हर साल बढ़ रहे हैं तो इससे बेहतर कोई चीज़ नहीं हो सकती है। अगर आप तीन साल का डेटा देखें तो twenty six point five three percent के सी ए जी आर से रेवेन्यू बढ़ा था, लेकिन अभी इस ईयर में इन्होंने fifty eight point three seven percent के सी ए जी आर से अपने रेवेन्यू को बढ़ाया है, जो कि भी किसी भी कंपनी के लिए, इसी कंपनी के लिए नहीं, अगर आप किसी भी कंपनी में फंडामेंटल एनालिसिस कर रहे होते हैं, अगर उनके revenue quarter on quarter Y U Y basis के ऊपर बढ़ रहे हैं तो ज़रूर आप सभी को उस स्टॉक को फोकस में रखना चाहिए। वहीं पर अगर स्टॉक रिटर्न की बात करें वर्सेस निफ्टी स्मॉल कैप हंड्रेड के, तो जहां पर निफ्टी हंड्रेड स्मॉल कैप ने सेवेंटी सिक्स परसेंट के रिटर्न दिए हैं, वहीं इस स्टॉक ने वन थाउजेंड परसेंट से भी अधिक के रिटर्न अपने स्टॉक होल्डर्स को बना कर कर दिए हैं। अब क्योंकि कंपनी एक माइक्रो कैप कंपनी है तो ऐसा नहीं कंपनी लगातार ऊपर ही जाती है, कई बार ऐसे चांसेस भी होते हैं कि शेयर में हमको तेज़ी बहुत ज़बरदस्त गिरावट भी देखने को मिलती है, जिसका जीता जागता उदाहरण अब आप यहाँ पर देख सकते हैं। जब कोविड का समय था, जब स्टॉक अपने 52 वीक हाई पर चल रहा था, कोविड आया, उसके बाद इसने अपने हाई से करीब 83% के आसपास स्टॉक टूटता हुआ नजर आया था। तो कई सारे जो रिटेल निवेशक हैं पैनिक हो गए थे, उन्होंने कई लोगों ने तो स्टॉक को बेच भी दिया होगा और आज वो पछता भी रहे होंगे, काश मैंने स्टॉक को ना सेल किया होता। देखिए, जब किसी भी स्टॉक को आप सेल करते हैं गिरावट में, ऐसा तभी संभव होता है जब आप किसी भी कंपनी को सिर्फ नाम देखते हो और उस कंपनी के बिजनेस मॉडल पर और कंपनी के फंडामेंटल पर नज़र नहीं डालते हैं। जिस दिन आप ये सीख जाएंगे उस दिन स्टॉक मार्केट में आपको बेहतर रिटर्न बनाने से कोई भी नहीं रोक सकता है। अगर रिटर्न देखें कंपनी का तो वन मंथ में 44% के, थ्री मंथ्स में 70% के, वन ईयर में 206, थ्री इयर्स में eleven eighty, eleven hundred eighty two percent के, वहीं फाइव इयर्स में 981% के। यानी इस कंपनी ने अपने जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं उनको आज तक लॉस नहीं दिया है। इसने लगातार अपने स्टॉक होल्डर को, अपने शेयर होल्डर्स को पॉजिटिव रिटर्न ही बनाकर दिए हैं। अब ऐसा देखिए एक दिन में नहीं होता है, हो सकता है कल आप इस स्टॉक को ले लो वीडियो देख करके और वहाँ से गिरावट आ जाए तो आप यहाँ पर पैनिक हो जाएंगे। कभी भी किसी भी कंपनी में जब आपका व्यू लॉन्ग टर्म का हो रहा है तो एटलीस्ट उस कंपनी के बिजनेस मॉडल, कंपनी के फंडामेंटल पर नज़र ज़रूर डालिए। ऐसा मैं बार बार रिपीट इसलिए करता हूँ क्योंकि कई सारे जो व्यूअर्स होते हैं उस पार्ट को स्किप कर देते हैं। अगर आपने स्किप कर दिया है तो ज़रूर इस पॉइंट को आपको नोट में करना है। कभी भी लॉन्ग टर्म व्यू है तो फंडामेंटल टेक्निकल से ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। अब यहाँ पर कंपनी का जो फाइनेंशियल देखें, जो लास्ट क्वार्टर आया था क्वार्टर वन का रिजल्ट, उसमें कंपनी ने मार्च 2022 का जो क्वार्टर था इनका क्वार्टर फोर का, उसमें देखें तो अच्छी खासी ग्रोथ हुई है रेवेन्यू में भी और प्रॉफिट में भी, जिसके कारण ही स्टॉक में हमको अभी भी अपसाइड के मूवमेंट देखने को मिल रहे हैं। सिर्फ इसी कंपनी में नहीं, इनके जो भी पीयर्स हैं like Himadri speciality chemical, Neogen chem, Neogen chemical, इन्होंने भी काफ़ी अच्छे रिटर्न बना कर कर दिए हैं अपने शेयर होल्डर्स को। यानी कि जो भी केमिकल इंडस्ट्री है, जब से कोविड आया, कोविड के बाद जो भी स्थितियां बदली हैं, जिस तरह से सरकार ने चाइना के against anti dumping, anti dumping duty लगाई और इंडियन कंपनियों को बोला कि आप मैक्सिमम चीज़ें एक्सपोर्ट करिए, इंपोर्ट करिए, जो भी चीज़ें की नीड है आपको बताइए, आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें बनाइए और बाहर के देशों को भेजिए। तो ऐसा करने से क्या हुआ है, जब एंटी डंपिंग ड्यूटी लग गई है चाइना के ऊपर, तो जो भी इंडियन कंपनी है उनको एक बिग रिवार्ड देखने को मिले हैं। उसके बाद ही आपने सिर्फ यही नहीं, अगर आपने एफ एल, माफ़ करिएगा, दीपक नाइट्राइट या फिर अतुल केमिकल या नवीन फ्लोरीन या फिर आपने देखा होगा एल्किल अमाइन जैसे जो कंपनियां हैं, अच्छे खासे रिटर्न दिए हैं बनाकर। अभी क्या है कि स्टॉक एक कंसोलिडेटेड फेज में चल रहा है। बात अगर मैं करूं दीपक नाइट्राइट की या फिर एल्किल अमाइन की, तो कई सारे निवेशक घबरा जाते हैं कि सर उतना स्टॉक बढ़ ही नहीं रहा है। देखिए, जब भी स्टॉक में ज़बरदस्त मूवमेंट आते हैं, यानी एक साल में अगर स्टॉक ने 500 परसेंट छः सौ परसेंट के रिटर्न दे दिए हैं तो कहीं ना कहीं तो स्टॉक रुकेगा ना। तो प्लीज़ ऐसा बिल्कुल ना करा करिए। अगर स्टॉक गिरता है आपके लेवल पे और आपने सही से कंपनी के बिजनेस को समझ रखा है तो ज़रूर वो अपॉर्चुनिटी होती है कि आप वो अपने पोर्टफोलियो में उन स्टॉक्स को एवरी डिप पर बाय कर कर चलते रहें। देखिए, इस वीडियो को बनाने का मकसद कोई ऐसा नहीं है कि मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कि जाइए कल ही इस वीडियो को देखकर आप शेयर को बाय कर लीजिए। सिर्फ education purpose के लिए इस वीडियो को बना रहा हूँ। हाँ, अगर आपका व्यू लॉन्ग टर्म का स्टॉक के अंदर है तो आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हैं, लेकिन अगर शॉर्ट टर्म के लिए आपने स्टॉक को बाय किया था तो आप चाहो तो यहाँ से प्रॉफिट बुक भी कर सकते हो। अभी यहाँ पर बात करें प्रमोटर की होल्डिंग 64% से भी अधिक की देखने को मिल रही है। अदर के बाद है ट्वेंटी, अदर के पास है 29% के अधिक से ज़्यादा की होल्डिंग। वहीं पर डी I S के पास 5.35 और एफ I S के पास 0.04% की होल्डिंग हमें देखने को मिल रही है। टेक्निकल चार्ट पर भी नज़र डाल लेते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि क्या टारगेट आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। अभी हम आ चुके हैं कंपनी के टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर। तो अगर आप यहाँ पर आप देखें तो स्टॉक में आज 400% से भी तेज़ी के ज़्यादा जो वॉल्यूम थे इनमें 400% से भी ज़्यादा अधिक के वॉल्यूम देखने को मिल रहे थे। जहां पर स्टॉक ने आज ओपन दिया 276 के ऊपर, हाई लगा है 317 का, क्लोजिंग दी है 310 रुपीज़ 90 पैसे के ऊपर। अब यहाँ पर अगर टेक्निकल चार्ट पर नज़र डालें तो यहाँ पर मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखी है, जिस तरह से यहाँ से वॉल्यूम आ रहे हैं वहाँ पर फर्दर चांसेस है कि स्टॉक में अभी भी आप मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक लेवल जो मुझे रेजिस्टेंस के तौर पर दिख रहा है वो यहाँ पर मैं मेंशन करना चाहता हूँ। अभी स्टॉक में एक मेजर रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा, वो रहने वाला है 320 के ऊपर का। अगर स्टॉक इस लेवल को सस्टेन कर पा रहा है, होल्ड कर पा रहा है, तो फर्दर जो टारगेट आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिलने वाले हैं वो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर रहने वाला है आपका 338 रुपीज़ का। और अगर इसको ये ब्रेक करता है तो डेफिनेटली आपको आने वाले कुछ ही ट्रेडिंग सेशन में आपको इस स्टॉक के अंदर 350 के टारगेट भी देखने को मिल सकते हैं। ये कोई बाई और सेल रिकमेंडेशन नहीं है, फिर से कहना चाह रहा हूँ, क्योंकि जो चीज़ें टेक्निकल चार्ट पर हमको दिख रही हैं उसके बिहाफ पर ही हम सारी चीज़ें आपके साथ शेयर कर रहे हैं। I hope सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे आप सभी के इस स्टॉक को लेकर कर। अभी हाल ही में हमने अपनी प्रीमियम सर्विस स्टार्ट करी है जो 7 डेज़ के लिए डेमो के तौर पर फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया रख, दे रखा है, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आप ट्रेडिंग के माध्यम से भी अच्छे खासे प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं।
प्रीमियम सर्विस को लेना ना लेना आपके ऊपर निर्भर करता है, क्योंकि मैं इस चैनल के ऊपर भी समय समय पर कई सारे वीडियो अपलोड करता हूं जिसमें आप टेक्निकल चार्ट्स के माध्यम से हम उन स्टॉक्स के बारे में भी बताते हैं जिसमें आप अगर ट्रेडिंग करते हैं तो उसके ज़रिए भी आप एक अच्छा खासा रिटर्न देख सकते हैं। हमने ऑलरेडी इसके ऊपर एक प्लेलिस्ट भी बना रखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी, आई बटन में दे दी जाएगी, जाकर देख लीजिएगा। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हम और हमारी टीम इस कंटेंट को निकालने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। क्योंकि अगर आप वीडियो को लाइक करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और, और वीडियो को शेयर करते हैं, एटलीस्ट 3 दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि उससे हमारी शेयरिंग, हमारी रीच और लोगों तक पहुँचती है। उससे हमको भी मोटिवेशन मिलता है कि हम इसी तरह के क्वालिटी कंटेंट आपके समय, आपके सामने समक्ष समय समय पर लाते रहें। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।